नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। आज मैं आपको बताऊंगा कि mether के नए बैक ऑफिस पर वॉलेट को अपडेट कैसे करते हैं। बहुत सारे यूजर्स को अभी तक mether के नए बैक ऑफिस पर वॉलेट को अपडेट नहीं करना आता। मैं आज आपको लाइव वॉलेट को अपडेट करके दिखाऊंगा, जिससे कि आप आसानी से अपने वॉलेट को अपडेट कर सके और विड्रॉवल ले सके। तो दोस्तों, ये मैंने mether का बैक ऑफिस ओपन कर रखा है। जैसे ही आप बैक ऑफिस ओपन करोगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आएगा। जब आप डैशबोर्ड को लॉगिन करोगे ऊपर आपका नाम आ जाएगा। तो दोस्तों, ये मैंने अपनी एक आईडी को लॉगिन कर रखा है mether के नए बैक ऑफिस पर आपको वॉलेट अपडेट करने के लिए। तो मैं आपको लाइव प्रोसेस बताऊंगा कि कैसे आप वॉलेट अपडेट कर सकते हैं। दोस्तों, जैसे आप अपनी आईडी को ओपन करते हैं mether के नए बैक ऑफिस पर, तो कोने में आपको तीन लाइनें दिख रही होगी, तो यहाँ पर आपको टच करना है। जैसे ही आप तीन लाइनों पर टच करते हैं तो आपके पास पूरा डैशबोर्ड ओपन हो जाता है। तो इस डैशबोर्ड में आप ऊपर से सेकेंड नंबर, नंबर पे लिगेसी स्टेकिंग का ऑप्शन आएगा। जी दोस्तों, लिगेसी स्टेकिंग का, जैसे ही आप लिगेसी स्टेकिंग पर क्लिक करते हैं तो ये आपको लिगेसी स्टेकिंग पर आ गया। दोस्तों, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको दिखाई देगा और नीचे ही नीचे आपको दिखाई देगा ऑर्डर्स के नीचे बीच में अपडेट माई वॉलेट। जी दोस्तों, अपडेट माई वॉलेट, तो आपको अपडेट माई वॉलेट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप अपडेट माई वॉलेट पर क्लिक करते हैं तो आपके रजिस्टर मेल पर आपको ओटीपी भेजना पड़ेगा। तो ये मैं अपनी रजिस्टर मेल पर ओटीपी भेज देता हूँ। दोस्तों, ये मैंने अपने रजिस्टर मेल पर ओटीपी भेज दिया है। अब मैं उस ओटीपी को यहाँ पर डालता हूँ। मैं ओटीपी डालकर उसको सबमिट करता हूँ तो मेरे को ये एक नए पेज पर रिडायरेक्ट कर देता है, जिसमें आपका ईमेल वेरिफिकेशन, पासवर्ड। तो नीचे नीचे आपको जाना है, एसएमएस ऑथेंटिकेटर के जस्ट नीचे जाना है वॉलेट अपडेट के ऑप्शन पर। जी दोस्तों, ये आ गया है वॉलेट अपडेट का ऑप्शन। अब देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर वॉलेट अपडेट के लिए बोल रहा है। तो सबसे पहले वॉलेट टाइप, आपको वॉलेट टाइप चूज़ करना है। जैसे आप आ, इसके ऊपर क्लिक करेंगे वॉलेट चूज़ के टाइप पर, तो दोस्तों यहाँ पर आपके पास एक्सचेंज आ जाएंगे। इसमें L bank, coin store, trade bit और अर्थ बिट आ जाएगा, जबकि वॉलेट में आ जाएगा आपके पास मेटामास्क। तो दोस्तों, मैं अभी ट्रेड बिट वॉलेट को चूज़ करूँगा क्योंकि मैं इसी का डिपॉजिट एड्रेस यहाँ पर डालने वाला हूँ। तो मैं ट्रेड बिट यहाँ पर चूज़ कर रहा हूँ। आप कोई सा भी एक्सचेंज चूज़ कर सकते हैं, एल बैंक कर सकते हैं, कोइन स्टोर कर सकते हैं, ट्रेड बिट कर सकते हैं, अर्थ बिट कर सकते हैं या मेटामास्क भी कर सकते हैं। मैं अभी के लिए ट्रेड बिट करने जा रहा हूँ। जैसे ही मैं ट्रेड बिट पर क्लिक करूँगा तो ये मेरा यहाँ से वॉलेट सेलेक्ट हो जाएगा ट्रेड बिट।
वॉलेट एड्रेस, अब आपको वॉलेट एड्रेस डालना पड़ेगा। जी दोस्तों, अगर आपने ट्रेडबिट सेलेक्ट किया है तो आपको ट्रेडबिट से mcoin का डिपॉजिट एड्रेस यहाँ पर डालना होगा। तो दोस्तों मैंने ट्रेडबिट ही किया है सेलेक्ट, तो मैं यहाँ पर ट्रेडबिट का डिपॉजिट एड्रेस डाल रहा हूँ। मैंने पहले से कॉपी कर रखा है। तो दोस्तों ये मैंने ट्रेडबिट का mcoin का m20chain का डिपॉजिट एड्रेस मैं यहाँ पर पेस्ट कर रहा हूँ। अगर आपको एल बैंक चूज करना है वॉलेट में तो आपको यहाँ पर एल बैंक का एड्रेस डालना पड़ेगा। अगर आप कॉइन्स बिट कर रहे हो, कॉइन स्टोर कर रहे हो तो कॉइन स्टोर का आपको डिपॉजिट एड्रेस डालना पड़ेगा। अगर आप अर्थबिट कर रहे हो तो अर्थबिट का डिपॉजिट एड्रेस डालना पड़ेगा। अगर आप मेटामास्क वॉलेट यूज कर रहे हो तो उसका डिपॉजिट एड्रेस यहाँ पर डालना होगा। जी दोस्तों ध्यान रहे, जो वॉलेट आप चूज कर रहे हो उसका mcoin का m20chain का डिपॉजिट एड्रेस आपको यहाँ पर डालना है प्राइमरी में। जैसे ये डालकर आप अपडेट वॉलेट, दूसरे नंबर पर जो वॉलेट है अपडेट वॉलेट करते हैं। दोस्तों जैसे ही मैं ये डालकर अपडेट वॉलेट करता हूँ तो दोस्तों ये मेरा अपडेट वॉलेट सक्सेसफुली डन हो गया, यानी वॉलेट इंफॉर्मेशन is done. अब ये वॉलेट मेरा डन हो गया है। अब जब भी मैं विड्रॉल करूँगा तो इसी एड्रेस पर मेरा विड्रॉवल जाएगा जो मैंने ट्रेडबिट का अपना वॉलेट एड्रेस डाला था। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपने न्यू बैक ऑफिस पर अपने वॉलेट को अपडेट कर सकते हैं। आशा करता हूं कि इस वीडियो के बाद आप आसानी से अपना वॉलेट एड्रेस अपडेट कर पाएंगे और विड्रॉवल ले पाएंगे। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि mether से संबंधित सभी अपडेट आपके पास पहुंचते रहे और जल्दी से मैक्सिमम mcoin बाय करके अपनी होल्डिंग्स बढ़ाए। दोस्तों अभी टोकन 2049 चल रहा है और इसमें जो जो बातें निकल कर आई है वो मैं आपको कुछ दिनों के अंदर आपके सामने शेयर करूंगा। तो कुछ हिंट मैं आपको दे देता हूं कि जल्दी ही mcoin तीन बड़े एक्सचेंजों पर लिस्ट होने वाला है और वो एक्सचेंज टॉप वन के यानी टायर वन के एक्सचेंज है, टॉप टेन के एक्सचेंज है, उन पर लिस्ट होने वाला है। दोस्तों अभी भी देर ना करें और जल्दी से mcoin की होल्डिंग करें। Thank you दोस्तों।